हेलो फ्रेंड्स, यदि आपकी ड्यू डेट बिल्कुल पास में आ चुकी है और अब आपको डिलीवरी की टेंशन होने लगी है तो आपके दिमाग में ये सवाल आ रहा होगा कि आपको कैसे पता चलेगा कि आपको कब हॉस्पिटल जाना चाहिए। तो मैं dr sushilasaini, gynecologist and obstetrician, आज आपको यही बताने जा रही हूँ कि आपको कौन से साइन एंड सिम्टम्स आएंगे, आपको कैसे पता चलेगा कि आपको डिलीवरी के लिए हॉस्पिटल जाना चाहिए। तो जैसे ही आपके नवा महीना कंप्लीट हो जाता है, यानी कि 36 वीक्स कंप्लीट हो जाते हैं, तो आपको डिलीवरी कभी भी हो सकती है। और जब आपको पेन्स आने लगें, जनरली ये पेन्स रुक रुक के आते हैं, पीछे से कमर के हिस्से से आगे की तरफ आते हैं और धीरे धीरे नीचे, अ, थाइस की तरफ रेडिएट करते हैं। और ये जो दर्द हैं धीरे धीरे इनकी फ्रिक्वेंसी बढ़ती जाती है, जैसे कि 10 मिनट में एक बार या दो बार आते हैं और बाद में धीरे धीरे दस से 3 या 4 बार आने लग जाते हैं। तो जब इनकी फ्रिक्वेंसी बढ़ने लगती है और आपको बार बार रह रह के दर्द उठने लगते हैं, तो ये सबसे बड़ा सिम्टम है कि आपको अब डिलीवरी होने वाली है, तो आपको हॉस्पिटल जाना चाहिए। दूसरा इंपॉर्टेंट सिम्टम है कि आपको कोई लीकिंग हो जाए, यानी कि पेशाब की तरह पतला पानी छूट जाए, जिसे कि, अ, बैग रप्चर होना भी बोलते हैं। जैसे ही एमनियोटिक सैक होता है, जो बच्चे के चारों तरफ पानी की थैली होती है, वो फट जाती है, तो बहुत सारा लिक्विड, अ, वजाइना के थ्रू बाहर आ जाता है और ऐसी स्थिति में भी आपको तुरंत अस्पताल जाना चाहिए, क्योंकि ऐसी स्थिति में बच्चे को इन्फेक्शन होने का खतरा बढ़ जाता है, क्योंकि जो प्रोटेक्टिव लेयर थी वो फट गई है, वो, अ, ख़त्म हो गई है, रप्चर हो गई है, तो अब नीचे से इन्फेक्शन बच्चे तक पहुंच सकता है। तीसरा, आपको हो सकता है कि बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो जाए, क्योंकि जैसे ही बच्चेदानी का मुंह खुलने लगता है तो उससे ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है, तो कई बार ब्लड मिक्स डिस्चार्ज आता है या कई बार हैवी ब्लीडिंग भी होती है। और यदि हैवी ब्लीडिंग हो रही है तो ऐसी स्थिति में बिल्कुल भी वेट ना करिए और तुरंत अस्पताल जाइए, क्योंकि एक प्रकार की इमरजेंसी हो जाती है। क्योंकि ब्लीडिंग माँ के शरीर से हो या बच्चे के शरीर से, दोनों ही स्थिति अपने लिए खतरनाक हो सकती है, दोनों में ही जच्चा या बच्चा की जान जा सकती है। तो ऐसी स्थिति में तुरंत अस्पताल जाना चाहिए। इसके अलावा आपको लगता है कि आपको कुछ और एबनॉर्मल सिम्टम्स आ रहे हैं, यानी कि आपको पेट में डिस्कम्फर्ट हो रहा है, बैकएक हो रहा है, या आपको वाटरी डिस्चार्ज हो रहा है या ब्लड मिक्स डिस्चार्ज हो रहा है, या फिर आपको लग रहा है कि आपके कलेजे में पेन हो रहा है, या आपको कोई घबराहट, चक्कर आ रहे हैं, उल्टियाँ होने लग रही है, तो कोई भी एबनॉर्मल सिम्टम आपको लगता है जो कि नॉर्मल नहीं है और आपको कंफर्टेबिलिटी नहीं दे रहा है, तो ऐसी स्थिति में भी तुरंत अस्पताल जाकर अपना चेकअप करवा लीजिए, क्योंकि कई बार बच्चे की कोई प्रॉब्लम हो सकती है, कई बार आपको और कोई प्रॉब्लम हो सकती है जिससे कि डिलीवरी इंड्यूस हो सकती है, यानी कि कई बार, अ, लेबर पेन स्टार्ट हो सकते हैं, तो डॉक्टर के पास जाकर चेकअप करवा लेने में कोई बुराई नहीं होती है। क्योंकि यदि बाई चांस ये फॉल्स लेबर पेन हुए तो डॉक्टर आपको ट्रीटमेंट देके वापस घर भेज देंगी, और यदि डिलीवरी होने वाली होगी तो आपको एडमिट कर लेगी। लेकिन समय रहते जब आप डॉक्टर के पास पहुंच जाते हैं तो आपका जच्चा और बच्चा के आपका भविष्य एकदम सुरक्षित हो जाता है और टाइमली कोई भी एक्शन लिया जा सकता है। क्योंकि कई बार बच्चे की धड़कन कम हो सकती है, बच्चा कई बार नीचे खिसकते टाइम रुक जाता है, कई बार बच्चा फंस जाता है, और बच्चे को सांस लेने में तकलीफ हो सकती है। तो ऐसे सारी स्थितियों में इमरजेंसी में कई बार सिजेरियन भी करना पड़ जाता है। तो वो सारी इवैल्यूएशन आपके डॉक्टर कर पाती है और डॉक्टर तब कर पाएंगे जब आप डॉक्टर के पास पहुंच जाएंगे। तो घर बैठकर इंतज़ार ना कीजिए और कोई भी आपको एबनॉर्मल सिम्टम लगता है, पानी छूट जाता है, ब्लीडिंग होती है, बच्चा घूमना कम कर देता है, पेट में दर्द होना शुरू हो जाता है, सारी स्थितियों में डॉक्टर को रिपोर्ट कीजिए, चेकअप करवा लीजिए और डॉक्टर कहती हैं कि डिलीवरी होने वाली है तो तुरंत एडमिशन बनवा लीजिए ताकि आपकी और आपके बच्चे की अच्छे से केयर हो सके। मैं समझती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए लाभदायक रहा होगा और आप अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर से ज़रूर शेयर करेंगे। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।